हाई गाईज माई नेम इस नादर सिद्धिकी एंड आपका वेलकम है एक और नई इंट्रेस्टिंग वीडियो में यहाँ पर आज हम बात करेंगे आइफोन 7 प्लस के बारे में आइफोन 7 प्लस को यूज़ करते हुए मुझे अच्छा खासा टाइम हो गया है आइफोन 7 प्लस लाँच हुआ था 16 सेप्टेंबर 2016 को लगबग 4 साल हो चुके हैं क्या हमें आईफोन 7 प्लस 2021 में लेना चीए या स्किप करना चीए ये फोन हमने second hand कितने का लिया क्या आपको ये वाला फोन second hand लेना चीए इन सबकी information आपको इस वीडियो में मिल जाएगी अगर आप Second Hand Phones पर वीडियो पसंद करते हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन भी दबा दे मैं इसे Second Hand Phones पर Long Term Review लाता रहता हूँ यहाँ पर आज की इस वीडियो में आपको यह भी पता चलने वाला है कि आइफोन 7 Plus लेने से पहले आपको कौन कौन सी चीज़े ध्यान में रखनी होंगी आइफोन 7 Plus को लेकर हम कुछ इन में पूइंट पर बात करेंगे जिस पर हमने अपनी पूरी टेस्टिंग करिए तो आप पूरी वीडियो लास तक देखेगा एंड अगर आपको कुछ डाउट हो तो आप डारेक उस्से इस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं सबसे पहले यहां पर बात कर लेते हैं परफॉर्मेंस की यहां पर आइफोन 7 Plus के प्रोसेसर की बात करें तो आइफोन 7 Plus में आपको एपल की चिप मिल जाती ही A10 Fusion चिप जो कि एक वाट कोर चिप है रैम की बात करें तो आपको 3 GB की रैम मिल जाती है LPDDR4, storage ही बात करें तो तीन option available हैं, 32GB 128GB and 256GB I prefer कि आप 128GB लें क्योंकि जब आप ज़्यादा फोटोस किलिक करेंगे तो आपकी memory जल्दी भरा सकती है यहां पर 64GB बाला variant आइफोन 7 Plus में नहीं आता है, overall performance की बात करें तो अगर आप एक normal user है तो still best है, कोई लेगा, आपको देखने को नहीं मिलेगा, iPhone 7 Plus में Apple की A10 Fusion Chip आती ही, जो की 2021 में still powerful enough है आपको performance में दिक्कत नहीं आएगी मुझे इसे use करते हुए काफी दिन हो गए, I didn't find any major issue in the phone, updates की बात करें तो currently iOS 14 चल रहा है और आपको इसमें iOS 15 भी मिलेगा multitasking में भी कोई issue नहीं आएगा आपको 3 GB की RAM मिलती है, जो की Android की 8 GB की RAM के बराबर होती है यहाँ पर example की तोर पर मेरे पास iPad है, उसमें भी 3 GB की RAM है जिसमें मैं अपनी सारी वीडियो जिट करता हूँ बड़े-बड़े काम करता हूँ, कोई भी दिक्कत दिखने को नहीं मिलती है, यहाँ पर iPhone 7 Plus एक इसा पहला mobile था, जिसमें Apple ने 3 GB की RAM दी थी, RAM के मामले में एक अमजोर नहीं है, क्योंकि iPhone SE 2020 जो अभी 2020 में लॉंच हुआ था, उसमें भी आपको सेम 3 GB की RAM मिल जाती है, तो यहाँ पर आपको performance और multitasking में ज़्यादा इस्यू नहीं आएगा, अगर आप एक normal से हलका से heavy user है तो, अगर आप बहुती ज़्यादा heavy user है, तब आपको थोड़ी बहुत दिक्कत दिखने को मिल सकती है, यहाँ पर आउन्टू टू स्कोर भी टेस्स करके देखा था, मैंने result यह आएं, यहाँ पर ज़्यादा आएं, कम आएं, मुझे से कोई मतलब नहीं होता क्योंकि मैं इस पर जादा believe नहीं करता हूँ, डेली performance की बात करें, डेली यूज करने की बात अलग होती है तो अगर आप एक नॉर्मल यूजर है टूटर चलाते हैं इस्टाग्राम चलाते हैं तो यह फोन आपके लिए आराम से काम कर जाएगा आपको ज्यादा दिक्क्त देखने को नहीं मिलेगी गाइस यहां पर बात करते हैं आइफोन सेवन प्ल बैटरी आपको आइफोन एक प्लस में मिल जाती है अंडाउडली आइफोन सेवन प्लस की बैटरी का में हेवी यूज करेंगे आप तो फोन आपको दो बर चार्ज करना पड़ जाएगा यहां पर जो इसकी बैटरी थोड़ी कम चलती है उसका एक और यह कारण है कि इसमें आईफोन सेवन प्लस में तैंटी dedicated display मृत है इहां पर जो आइफोन सेवन प्लस का display वह बहुत पर जाएगा यहां पर मेरा आइफोन 7 प्लस फूल चार्ज हो जाता है जो कि बहुत ही ज्यादा बेकार बैटरी परसेंटेज है मैं आपको बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूँ है कि आप इस बैटरी परसेंटेज पर फोन ले इसके कारण बहुत कम बैटरी चलती है फोन भी बह बैटरी हेल्थ मिल रही है तो ही ले नहीं तो ऐसे फोन को स्किप कर दे मैं मार्केट गया था पूछने के लिए आइफोन 7 प्लस की बैटरी कितने में चेंज होगी तो 700 में लोगल बैटरी चेंज होती है लेकिन उन टेक्निशियन का यह कहना था कि अगर आप चेंज करवा लेंगे 100% तो आपकी बैटरी दिखाएगा लेकिन यहां पर जो बैटरी परफॉर्मेंस है वह आपको अप्टूदा मार्क नहीं मिलेगी तो मैं आपको सज्जेस्ट करता हूं कि आप 80% से उपर वाला ही फोन ने 8285 के बीच में अगर आप किसी से फोन लेते हैं उसने बै अगर आपका बैटरी को लेकर और भी कुछ इस्टाग्राम पर पूछ सकते लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा गाइस यहां पर अब बात करते हैं आइफोन 7 प्लस के कैमरा के बारे में जो की बिल्कुल फाल कैमरा है यहां पर आपको कोई भी ऐसा इसा इस द आपको देखने को मिल जाएगा 12 मेगा पिक्सल प्लस 12 मेगा पिक्सल पहला जो कैमरा है वो f1.8 अपरचर के साथ आता है वाइट कैमरा है एंड इसमें आपको ois भी देखने को मिल जाता है सेगेंड जो कैमरा 12 मेगा पिक्सल का f2.8 के साथ है जो की एक टेली फोटो इससे portrait बहुत ही जादा sharp चाहिते, प्रेंट ग्रोली की बात करें, तो आपको 7 Megapixel का front camera इसमें देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर आइफोन 7 Plus के camera की जितनी तारिफ करी जाया है, उतनी जादा कम है, यहाँ पर जो आपको photos मिलती ही, वो बहुत ही जादा sharp मिलती है, और उनको एडिट भी करा है आप देखेगा पूरे शोट्स और आप खुछ जज़ कर सकते हैं यह वाला फोन आप आंग बंद करकर ले सकते हैं अगर आप एक सोशल मीडिया ज्यादा यूज़ करते हैं फोटो क्लिक करने का ज्यादा काम है यूमन पोट्रेट्स ज्यादा झाल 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 आपको शौट कैसे लगे आप मुझे जरूर से इस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं और कमेंट सेक्षन में कमेंट करकर भी बता सकते हैं यहाँ पर बात करेंगे हमारे नेक्स पॉइंट मेडिया एक्सपीरियेंस की यहाँ पर आपको डिस्प्ले मिलता है वो 5.5 इंच का फ बहुत ही जादा प्रीमियम फील देता है यहाँ पर आपको 3D टैच का हाइडवेर बेस सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा जो की आइफोन एक्सार आइफोन 11 से हटा दिया गया था यहाँ पर वीडियो और आडियो प्लेबेक की बात करें तो उसमें भी आपको बहुत ह इस पीडिया गया उपर को नीचे का दोने स्पीकर चलता जो की बहुत ही जादा अच्छा क्रिस्प साउन आपको देखने को मिलता है तो यहाँ पर मैंने एक सेंपल लिया है आप देख सकते हैं अब तक आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो जाकर देख सकते लिक आपक आपको बहुत ही जाद अच्छा देखने को मिल जाएगा कोई से भी आइफोन को आप देख लिए जो इसमें टाइपिंग इस्पिरियंस था वह बहुत ही अलग रहता है और आपको बहुत ही जादा मज़ा आता है अगर आप भी आइफोन यूस करते हैं तो आप मुझे जरूर से कमेंट सेक्शन में कमेंट करकर बता सकते हैं कि देखने को मिल जाएगा जो कि बहुत ही जादा प्रीमियम होता है थोड़ा सा भारी भी होता है यहीं पर बात करते इसकी पूर्ट प्रेस्मेंट की तो नीचे की साइड आपको लाइटनिंग पूर्ट एंड स्पीकर देखने को मिल जाएंगे यहां पर हैटफोन जेक नही देखने को मिल जाएगा सिम्ट्रे खुलकर देखें उसमें नंबर लिखा रहता उसको भी डबल चेक ज़रूर से करें यहीं पर मैं बात करूं इसकी फिंगर प्रिंट की तो आपको सेकेंड जनरेशन का टेच इडिस में देखने को मिल जाता है जो कि आज जैसा पहले खु लेकिन यहां पर आइफन 7 प्रेस में जो आपको बटन मिलता है वो बटन नहीं एक सेंसर है उसमें इतनी अच्छी तरीके से हैप्टिक फीडबेक आता है जिससे ऐसा लगता है कि यह कोई बटन है आप जब भी आइफन 7 प्रेस लीजेगा उसको पावर आफ करके उसको खेलने में भी बस आपको थोड़ा सा बैटरी में ध्यान रखना पड़ेगा यहां पर बात करते हैं पबजी की हायर सेटिंग की तो यहां पर आपको HDR पर एक्स्टीम वाला उप्शन नहीं देखने को मिलेगा 60fps वाला गेम इसमें आप नहीं खेल पाएंगे इसमूद प्ल झाल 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 झाल, पर झाल, जाल. झाल, झाल, कि वाल का हुआ झाल div झाल, झाल, कि झाल, है एक साथ प्लेट है यहैं को तो गैस जैसा कि आपने देखा गेम प्ले आपको बहुत अच्छा देखने को मिल जाता है इसमें कोई भी एस आईशू देखने को नहीं मिलेगा बस बैटरी में थोड़ी बहुत दिक्कत आ जाती है अगर आप चाहते हैं कि मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊ आईफन 7 प्लस पबजी के लिए तो मुझे जरूर से कमेंट सेक्षन में कमेंट करकर बता सकते हैं यहां पर बात कर लेते हैं फाइनल वर्डिट की कि क्या हमें 2021 में आईफन 7 प्लस लेना चाहिए तो इसका जवावे बिल्कुल ले लेना चाहिए लेकिन ऐसा सेकेंड अगर आप इसको न्यू लेना जाएंगे तो थोड़े से पैसे और मिलाके आपको आईफोन एक सार मिल यहां पर आईफोन 7 प्लस का जो प्राइस निकल कर आता है वो 16 से 20,000 के अंदर आता है इससे जादा इसमें पैसे लगाना वरत नहीं है मेरा जो डिवाइस है वो 128GB है 76 बैटरी हेल्थ के साथ जो मुझे पढ़ाया है 19,500 का आप भी ऐसे अच्छे से देखकर OLX पर से ले सक आईफोन 6S के बाद कि जितने भी मॉडल है सब की सिम ट्रेपर उनका आईएमाई नमबर लिखा रहता है महा से क्रॉस चेक कर ले देन आईफोन 7 प्लस का जो कैमरा उसको ओपन करके देखे एक नॉर्मल शोट ले एक पोट्रेट शोट ले क्योंकि अधिकतर ऐसा देखा है कि एक कैमरा इसका खराब हो जाता है तो दोनों ही कैमरा को ओन करके शोट लेकर देख ले देन यहां पर आईडी प्रूफ ले ले सामने वाले की एंड उसके बाद आप चाहें तो आईउनलोकर.com पर इसका आईएमाई नमबर डाल कर देख सकते हैं कि कब यह वाला फोन एक इसकी मोटर तो खराब नहीं उसको चेक कर लें फिंगर पिंगर ला है कर देख लेंग दों फिंगर पिंगर नागर देख लें नियूसाइख विधिग फीडवेक आपको मिल रहा है नहीं सारे points को आप ध्यान में रखते हुए iPhone 7 Plus लेते हैं OLX पे से या कैसी भी साइट से या किसी बंदे से तो आपके जो पैसे वो बरबाद नहीं होंगे इन सब चीजों को चेक करके ही phone लीजिएगा guys यहाँ पर last में मैं बस यही कहना चाहूंगा कि जितने phones भी में लेता हूँ अपने पैसों से खरीता हूँ दें इनको यूज करता हूँ उसके बाद आप तक एक genuine content पहुचाता हूँ अगर आपको यह वीडियो पसंद आती ही तो चैनल को जरूर से subscribe कर लीजे और support बनाए रखें यहाँ पर मेरा यह में कि जब भी आपकी दिमाग में second and phones की बारे में ख्याल आए तो आप deep tech चैनल को consider करें उस पर आए और वीडियो देखें अगर आपके दिमाग में और कोई भी phone है जिस पर आप वीडियो चाहतें तो जरूर से मुझे comment section में comment करकर बताएं और अगर आपका और कुछ भी doubt हो तो आप मुझसे direct Instagram पर message करकर पूछ सकते हैं अज की वीडियो में इतना ही मिलता हूँ आपसे next वीडियो में till then take care